पूरा प्रीमियम ही डबल हो गया। अभी तो प्रीमियम आप देखोगे मैंने उसको बीस रुपये पर इस, इस प्रीमियम को सुबह उठाया हुआ था, अभी ये वन फिफ्टी जा चुका है। जो रोज की रोज मेरी वीडियोस देखता होगा, मेरे सेटअप को समझता होगा, उसको काम करना अभी तक आ भी गया होगा, उसको ज़्यादा डीप समझने की भी जरूरत नहीं है। क्लियर बिग बार बनाए, नीचे ट्रैप बनाए, अच्छा खासा एंट्री बनी, एक अच्छा खासा स्पाइक बन गया। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों आज था निफ्टी का एक्सपायरी और निफ्टी का एक्सपायरी काफ़ी ज़बरदस्त निफ्टी ने आज मूवमेंट दी है, दोनों साइड मूवमेंट। अभी मार्केट लाइव चल रहा है तो मैं अभी अपना ट्रेड मेरा क्लोज हो चुका है, तब मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। और लाइव मार्केट में ही अभी आपको मैं बिग बार सेटअप दिखाने वाला हूँ, जिसने ऑलमोस्ट आज तीन से ज़्यादा बार, मतलब तीन क्या डाउन साइड फॉल जब आया था तब भी ट्रेड्स दिए हैं, जब नीचे मार्केट ने बॉटम बनाया है बॉटम पे भी ज़बरदस्त ट्रेड दिया, बॉटम के बाद उस प्रीमियम, वो प्रीमियम कहाँ तक गया है वो मैं आपको दिखाऊंगा। कल है मॉनेटरी पॉलिसी और उससे पहले आज की मार्केट की वॉलेटिलिटी बहुत खतरनाक है। पहले मार्केट नीचे आता है, बहुत ज़बरदस्त गैप, पहले गैप अप देता है, गैप अप देने के बाद पूरा गैप फिल करता है, गैप फिल करके ब्रेकडाउन देता है, ब्रेकडाउन करके ट्रैप करता है, ट्रैप करके पूरा अपवर्ड मूव देता है और काफ़ी ज़बरदस्त मूवमेंट मिली है आज। खासकर ऑप्शन बाय के लिए काफ़ी अच्छा दिन रहा होगा। I hope आप लोगों ने पैसा बनाया होगा। और जो लोग बिग बार पे काम करते हैं, बिग बार पे स्कैल्पिंग करते हैं या ट्रेड्स उठाते हैं, उनने I hope उनने कैप्चर किया होगा। नहीं कैप्चर किया तो अभी आपको दिखा देता हूँ, समझा देता हूँ। आने वाले टाइम में, आने वाले मार्केट में आपको और आसान हो जाएगा ऐसे ट्रेड्स को कैप्चर करना, क्योंकि कुछ पॉइंट्स है जो आपको नज़र में रखने चाहिए जब भी आप किसी भी सेटअप में काम करते हो। बाकी मेरे किस तरीके से ट्रेड्स है चलिए आपको समझाता हूँ, डायरेक्ट स्क्रीन पर चलते हैं। दोस्तों अभी निफ्टी का आज एक्सपायरी और निफ्टी का अभी लाइव मार्केट ही चल रहा है और अभी आप देखोगे तो जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है एक बज के डेढ़ बजे के आसपास का टाइम हो रहा है। और अभी के चार्ट पे ही मैं अभी जब इस जगह पे एक बिग बार बना था, मैंने तो स्टोरी पे ही पोस्ट किया था कि यहाँ पे एक बिग बार सेटअप बना हुआ है। देखो एक ये था बिग बार सेटअप। इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या होता है, जब भी आप बिग बार सेटअप पर काम करते हो तो आपको प्रीमियम के अंदर चीज़ें कैप्चर करनी होती है, प्रीमियम के अंदर वही चीज़ आपको दिखनी चाहिए। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे एक ज़बरदस्त सेटअप ये देखो बना हुआ है। फिर इसके बाद अगेन हमें एक बिग बार देखने को मिला, ये था नाइन ई एम पर सपोर्ट और एक अच्छा खासा हेल्दी सा बिग बार। ये देखो इस जगह पे एक बिग बार अपने को मिला है और ये रहा बिग बार। और इसके बाद प्रीमियम के अंदर अभी अभी भी रनिंग कैंडल चल रही है। थर्ड थर्ड जो कैंडल यहाँ पे चल रहा है वो भी आपको तीसरी कैंडल के अंदर मैंने आपको बताया कि जब आप स्कैल्प करते हो तो आपको ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू और थ्री कैंडल के अंदर स्कैल्पिंग मूव मिल जाना चाहिए, अदरवाइज आप उस ट्रेड को ज़्यादा होल्ड नहीं करोगे क्योंकि आप एक स्कैल्पर हो, ठीक है। और ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे प्रीमियम के अंदर बहुत ज़बरदस्त स्पाइक आया है, एक बिग बार के बाद ऑलमोस्ट तीन कैंडल बैक टू बैक इसने दिए हैं। और प्रीमियम आप देखोगे सिक्सटी, सिक्सटी, फिफ्टी फाइव से प्रीमियम एट्टी, एट्टी फाइव गया और एट्टी फाइव से सीधे वन फोर्टी के आसपास का स्पाइक मार चुका है। तो अभी मैं आपको यहाँ पर सेटअप दिखाता हूँ विद एग्जांपल, यहाँ पर समझा दूँ कि अगर आप सेटअप पर काम करते हो, किसी भी स्ट्रेटजी पर काम करते हो, तो आपको प्रीमियम के अंदर देखना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब आप कहोगे थ्री कैंडल का वेट क्यों? अब थ्री कैंडल का मैं आपको बेस्ट एग्जांपल देता हूँ। मेरे आज का फर्स्ट ट्रेड, मैंने इस बिग बार सेटअप पे बॉटम पकड़ा हुआ था।
बॉटम कहाँ पे आप अगर देखोगे, पहले मेरा जो पहला ट्रेड मैंने बनाया वो आपको दिखा देता हूँ। मैंने जो फर्स्ट ट्रेड बनाया था वो बनाया था इस टॉप पर, क्योंकि मेरा एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट अगर बुलिश है, मतलब इतना अच्छा गैप अप दिया हुआ है, तो इसने सपोर्ट पर आके इस जगह पर आ, कहीं ना कहीं यहाँ पर मेरे को ट्रेड देना चाहिए था। इस जगह पर अगर आप देखो तो मेरी यहाँ पर प्लानिंग चलती कि मैं यहाँ पर एक ट्रेड बनाऊँ, लेकिन मेरा एसएल भी मैंने नहीं रखा था कि अगर नीचे आया था तो मैं स्टॉप लॉस दूंगा, और जहाँ पर मुझे, मुझे स्टॉप लॉस प्रॉपरली देना पड़ा। स्टॉप लॉस में अगर देखूँ तो मेरा जो स्टॉप लॉस गया था उस ट्रेड में बाईस हज़ार छः सौ की कॉल ऑप्शन को मैंने ट्रेड किया था, जिसमें मैंने चौवन हज़ार का स्टॉप लॉस दिया है। फिर उसके बाद आते हैं मेरा सेकंड ट्रेड। सेकंड ट्रेड मेरा यहाँ पर बॉटम पर बना था। अगर आप देखोगे इस जगह पर बैंक निफ्टी ने अभी तक अपना जो लो है वो नहीं तोड़ा है, और लेकिन यहाँ पर जो निफ्टी है वो अपना लो तोड़ने लग गया था। निफ्टी ने कुल मिला के इस जगह पर क्या बनाया, एक ट्रैप बनाया। अगर आप देखोगे तो ये एक ट्रैप था, और इसको मैं पहले से ही समझ चुका था कि यार यहाँ पर ट्रैप था। मतलब मैंने बेस्ड ऑन माय एक्सपीरियंस मैंने एक चीज़ देखी है कि अगर बैंक निफ्टी नहीं जा रहा है, नहीं तोड़ रहा है, लेकिन निफ्टी वहाँ पर ब्रेकडाउन दे देता है, तो इट मीन्स कहीं ना कहीं वहाँ पर एक ट्रैप बन जाता है। तो यहाँ पर एक ट्रैप बना था जहाँ पर मेरी मैंने यहाँ पर वापस से इस जो यही वाला व्यू था मेरा ऊपर कॉल साइड पे, यहाँ से अगर सपोर्ट लेगा तो ठीक है, नहीं तो वन डायरेक्शनल कभी भी ऐसा कोई फॉल नहीं था, और ऐसा कोई नेगेटिव न्यूज़ भी नहीं है मार्केट में कि वन डायरेक्शनल मार्केट पूरा गिर क्रैश कर जाए। तो इसने इस लो को ब्रेक किया जहाँ पर इसने एक ट्रैप बनाया बढ़िया सा, और जब ट्रैप बनाया तो मेरे यहाँ पे प्लान बन गया कि मैं इस ट्रेड में एंट्री लूँ। और मैंने जो स्ट्राइक प्राइस चूज़ की थी वो आपके सामने मैंने यहाँ पर खोल के रखा है, वो है twenty two thousand four hundred fifty का स्ट्राइक प्राइस, जिसमें ऑलमोस्ट मेरे मेरा ट्रेड करने के बाद, एंटर करने के बाद बिग बार में मैंने एंट्री किया था एंड पूरा प्रीमियम ही डबल हो गया। अभी तो प्रीमियम आप देखोगे मैंने उसको बीस रुपये पर इस, इस प्रीमियम को सुबह उठाया हुआ था, अभी ये वन फिफ्टी जा चुका है। जो बिग बार टू डायरेक्शन पर जो काम करते हैं, जो ट्रेड को थोड़ा लंबा होल्ड करके चलते हैं, आप देख सकते हो कितना पोटेंशियल रिटर्न इस पर बना हुआ है। और अगर आप देखोगे तो जो मैंने इस पर एंट्री बनाई थी, मैंने इस रनिंग कैंडल पे ही बना दी थी। मेरा कन्विक्शन थोड़ा सा ज़्यादा था, तो मैंने इस जब ये कैंडल नीचे को फॉल करी थी तो मैंने यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास बाइंग बना दी थी। फिफ्टीन रुपये पे मेरे एवरेज ऑर्डर लगे हुए थे, लेकिन जो प्राइस का कैंडल थोड़ा सा शार्प आ रहा था तो मैंने पंद्रह रुपये के जो ऑर्डर लगे हुए थे वो मैंने कैंसिल कर दिया। मेरा जो यहाँ पे पच्चीस हज़ार के आसपास मेरी क्वांटिटी यहाँ पे डिप्लॉयड थी at the rate of twenty, और पाँच लाख के अप्रॉक्स मेरा यहाँ पर कैपिटल डिप्लॉयड था। अभी मैं आपको इसके ऑर्डर्स पर लेके चलता हूँ। तो स्ट्राइक प्राइस जो थी मेरी बाईस हज़ार चार सौ पचास की, जिसको मैंने बीस रुपये के आसपास उठा लिया था। तो मेरा यहाँ पर भी एक बिग, बिग बार भी अच्छा खासा बिग बार बन गया और अच्छा अपना सेटअप बन गया। सेटअप के बाद अपने को सिर्फ तीन कैंडल चाहिए होती है पाँच पाँच मिनट की, एक दो थर्ड कैंडल में जो प्रीमियम है बीस रुपये से कहाँ मार गया, ऑलमोस्ट चालीस का हाई मार गया। ऑलमोस्ट प्रीमियम का अंदर हंड्रेड परसेंट का जंप आपको यहाँ पे देखने को मिला। और अभी तो ये प्रीमियम कहाँ पहुँच गया आप खुद ही देख सकते हो, प्रीमियम तो आसमान छू रहा है आप देखोगे। तो यहाँ पर बिग बार बना है, बिग बार के बाद एक अच्छा खासा स्पाइक, यहाँ पर बिग बार बना था, बिग बार के बाद अच्छा खासा स्पाइक, ठीक है। तो ये होता है ट्रेंडिंग मार्केट में अगर दोनों साइड मूवमेंट आ रही है तो आपको कितने अच्छे अच्छे ट्रेड मिलते हैं, लेकिन वहीं आपका स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा बनता है। छोटा सिर्फ एक कैंडल लो का स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस गया, सिस्टम बंद करो, ट्रेड बंद करो, आपको ज़्यादा ट्रेड को होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी मैं अगर आपको अपना अब, अब पोजीशन लेके चलूँ तो पोजीशन जो थी मेरी, इसमें मैंने जो ट्रेड बनाया था बाईस हज़ार चार सौ पचास, अगर इसमें ऑर्डर्स में आपको लेके चलता हूँ तो मैंने अभी मैं यहाँ पर ट्रेड बनाने की प्लानिंग करा था, बट मेरा आज का हो गया, तो मैंने अभी इसके बाद कोई ट्रेड बनाया नहीं है। तो अब देखोगे तो मैंने उसको बाय किया है बीस रुपये के आसपास मैंने इसमें ऑर्डर्स डाले हुए थे और इसको अठारह अठारह सौ क्वान्टिटी आप इसको कैलकुलेट कर लेना। बीस रुपये का अप्रॉक्सीमेटली मैंने इस पर ऑर्डर्स डाले हुए हैं और पच्चीस हज़ार मेरी क्वांटिटी पड़ी हुई है और पाँच लाख के अप्रॉक्स का कैपिटल डिप्लॉयड है। पंद्रह पे जो मेरे ऑर्डर्स लगे हुए थे एवरेज ऑर्डर, उसको मैंने कैंसिल कर दिया क्योंकि कैंडल का जो स्पाइक था वो मीन्स कैंडल का जो एक एक फ्लक्चुएशन आता है ना, वो काफ़ी शार्प था, तो मेरे को यहाँ पर एवरेज ऑर्डर लगाने का कॉन्फिडेंस नहीं आया क्योंकि ऑलरेडी वो ट्रेड में एंटर लेती है और लॉस में जाता है, लेकिन आफ्टर थ्री कैंडल उसने अच्छा खासा मूव दिया। तो थर्टी थर्टी के आसपास जब पच्चीस का पार करने लग गया था प्रीमियम, तो मैंने मैनुअली अठारह अठारह सौ अठारह सौ करके क्वान्टिटीज़ को एग्जिट करना स्टार्ट कर दिया। तो अराउंड ट्वेंटी का मैंने थर्टी फोर के आसपास तक निकाला, ऑलमोस्ट आप एवरेज कह सकते हो थर्टी थर्टी या थर्टी टू के आसपास मैंने निकाला हुआ है। तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का जो रिटर्न है ऑन डिप्लॉयड कैपिटल मैंने इस एक स्कैल्प में बुक किया हुआ है। और रही बात फाइनल पोजीशन की, फाइनल पोजीशन मेरा ऑलमोस्ट दो लाख पैंतीस हज़ार का है, जिसमें मेरा एक एसएल था दो लाख बयानवे हज़ार रुपये का जो Profit है वो इस वाले जो बिग बार सेटअप है मेरा बना हुआ है। उसके बाद जो मैंने स्टॉक ट्रेड किए थे, स्टॉक में बेसिकली जब मार्केट थोड़ा सा डाउनफॉल शो कर रहा था तो अपना बेरिश सेटअप बनाने की प्लानिंग थी कि आज अपने को बेरिश मूव लेना है या बेरिश ट्रेड बनाना है। तो अपना इसमें टारगेट मैंने आ, मेरा अचीव हो गया था, मीन्स मैंने दस हज़ार का एसएल प्लान किया था, तो दस हज़ार के अगेंस्ट के एसएल में मेरे को अच्छा खासा Profit ही मिला था। मतलब इसमें एसएल छोटा था, उसके अगेंस्ट में मेरे को टारगेट ठीक मिला। छः पॉइंट का एसएल था, वन इस टू टू मेरे को यहाँ पर टारगेट मिल गया, मतलब मेरे छः हज़ार या पाँच हज़ार के आसपास का एसएल था और ग्यारह बारह हज़ार में जो टारगेट मिला, Profit भी मिला। इवन मेरा जो ऑप्शन ट्रेड जो मैंने कर रहा था, जो मतलब यहाँ पर मैंने बाईस हज़ार चार सौ पचास के स्ट्राइक प्राइस को ट्रेड किया था, तो उस मेरा फोकस थोड़ा उस पर था, तो मैंने यहाँ पर इस सिप्ला के ट्रेड में Profit बुक नहीं किया। इसका मेन रीज़न, इसका इंपैक्ट क्या पड़ा कि जब ये प्राइस यहाँ से रिवर्स कर दिया, डबल बॉटम दो बार आया मेरे को टारगेट बुक करने के लिए, मैंने नहीं बुक किया। तीसरी बार जब ये मेरा कॉस्ट टू कॉस्ट आया तो फिर मेरे को इसमें से निकलना पड़ा, क्योंकि इसके बाद ये ऐसे ही लेके जाता, क्योंकि इसने डबल बॉटम नीचे से बना दिया था। तो आपको जब आप किसी ट्रेड को कर रहे हो, आपको वहाँ पर टाइम से स्टॉप अपना स्टॉप लॉस देना और टाइम से टारगेट बुक करना भी आना चाहिए। अगर आप टाइम से टारगेट बुक नहीं करते हो तो आपको ट्रेड स्टॉप लॉस देके चला जाएगा। और आपके सामने एग्जाम्पल है सिप्ला का, क्योंकि इसमें अच्छा खासा स्विंग बना था, एंट्री करने का मौका मिला और सडन स्पाइक में Profit भी आ गया था मेरा। और वहीं मैंने एक इंडसइंड बैंक में भी ट्रेड बनाया था, जिसमें मैंने एंट्री बनाई थी, मेरा स्विंग के हाई का एसएल था। काफ़ी देर रेंज बनाने के बाद मेरे को मेरे को इस स्विंग हाई पर निकलना पड़ा। अगर आप इस स्विंग हाई की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे स्विंग हाई देके अपना स्टॉप लॉस देके निकलना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर एक स्विंग बना लिया था तो नॉर्मल सी बात है, अगर इस स्विंग का हाई निकलता है तो इसने अच्छा खासा अपसाइड रिवर्सल शो करना था, तो वो भी आपको सामने दिख रहा है, शो कर दिया रिवर्सल। तो मेरा सिप्ला में कॉस्ट टू कॉस्ट निकला, Profit को बुक करने की बजाय कॉस्ट टू कॉस्ट निकलना पड़ा। और इंडसइंड बैंक में मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चला गया, जो कि ढाई हज़ार रुपये का था। इस समय टेन थाउजेंड का एसएल प्लान करके चल रहा था, टेन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड का टारगेट प्लान करके चल रहा था। दूसरे ट्रेड में भी मेरा वही चल रहा था, लेकिन मैंने Profit को टाइम से बुक नहीं किया, इसलिए मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर कॉस्ट टू कॉस्ट चला गया। दोनों ट्रेड में मैंने आपको सेटअप समझाया किस तरीके के अपने सेटअप बने हुए थे, और ये चीज़ मैं इसलिए आपको समझा रहा हूँ क्योंकि अगर आप किसी भी सेटअप किसी भी स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हो, मेक श्योर आप वहाँ पर बैक टेस्ट करो और वो चीज़ ऑब्जर्व करना जरूरी है। आपको ऐसा अंधाधुंध काम नहीं करना होता है। मैंने आपको यहाँ पर क्लियरली जो रोज़ की रोज़ मेरी वीडियोज़ देखता होगा, मेरे सेटअप को समझता होगा, उसको काम करना अभी तक आ भी गया होगा, उसको ज़्यादा डीप समझने की भी जरूरत नहीं है। क्लियर बिग बार बनाए, नीचे ट्रैप बनाए, अच्छा खासा एंट्री बनी, एक अच्छा खासा स्पाइक बन गया है। वहीं पर भी सेकंड यहाँ पर बिग बार बना हुआ है, अच्छी खासा कैंडल में भी अपने को एंट्री मिल रही है, देखो, है ना। और 30 का 25 मतलब 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस लग रहा है, 5 पॉइंट के अगेंस्ट में उसने 30 का प्रीमियम 60 दे दिया, ऑलमोस्ट आपको 100% प्रीमियम के अंदर जंप दे दिया है, ठीक है। और वहीं अगर आप इस जगह पर प्राइस है यहाँ पर थोड़ा सा आउट ऑफ द मनी में जाते हो, अभी चार सौ पचास, बाईस हज़ार चार सौ पचासी कॉल है, अगर मैं यहाँ पर बाईस बाईस हज़ार पाँच सौ की कॉल को चूज़ करता हूँ, ये आउट ऑफ द मनी है, इसको आप देखना, इसको अगर मैं यहाँ पर चूज़ करके इसका स्ट्राइक प्राइस को यहाँ पर अगर अभी लगाता हूँ तो आप यहाँ पर देख लोगे बाईस हज़ार पाँच सौ, ये देखो इसके अंदर स्पाइक देखने को मिला, ऑलमोस्ट आपका एक अच्छा खासा हेल्दी सा यहाँ पे बिग बार देखने को मिला, अराउंड थर्टी टू फिफ्टी गया है प्रीमियम, लेकिन फिफ्टी से जो इसका स्पाइक है फिफ्टी टू हंड्रेड, मतलब फिफ्टी से इसने हंड्रेड तक का स्पाइक का जंप दिया, मतलब, मतलब ये कह सकते हो आप ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का है, जिसमें आपका ट्वेंटी पॉइंट का एसएल बनना है, ऑलमोस्ट ये फिफ्टी परसेंट के आसपास का एसएल बनना है। तो अगर आप, आपका जो जब एसएल बड़ा बनता है, कोशिश करो वहाँ पर हमेशा क्वांटिटीज़ आपकी कम होनी चाहिए, मतलब उतना ही क्वांटिटी होना चाहिए जितना आप लॉस बियर कर सकते हो। अगर आपका फिफ्टी परसेंट का एसएल बनना है, आप उस प्लान करो कि भाई मैं दस ही हज़ार का लॉस लूँगा, तो आपका कैपिटल वहाँ बीस ही हज़ार लगना चाहिए, ऐसा अंधाधुंध कैपिटल नहीं डालना होता है, ठीक है। तो इसी तरीके से स्टॉक सेटअप्स में काम करने होते हैं। बाकी जो लोग बिग बार सेटअप पर काम करना चाहते हैं, आप मेरे स्टोर विजिट कर सकते हैं, जहाँ पर अपना एक Big Bar strategy है जो कि काफ़ी इम्पैक्टफुल रहती है अगर खासकर स्कैल्पिंग के लिए, तो आप इसको विजिट कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं, सीखो, सीखने के बाद ही काम करना, बैक टेस्ट करो, अगर आपको समझ में आता है ठीक है, नहीं समझ में आता है क्योंकि इतना ज़रूरी भी नहीं है वो ज़बरदस्ती का अपना पैसा डालना, आपको समझ में आना चाहिए, आपको बैक टेस्ट करा हुआ आना चाहिए, आपको चार्ट पर उसका रिजल्ट दिखना चाहिए, है ना, क्योंकि अपन यहाँ पर किसी भी टाइप की गारंटी क्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि मेरे पास मेरा सेटअप मुझे पता है कि हाँ किस तरीके से मेरे को एंट्री करनी है, कब निकल जाना है, कब आ, उसमें आ, कब मेरे को कॉस्ट कॉस्ट निकलना है, कब मेरे को कितना देर होल्ड करना है, लेकिन आपको वो चीज़ें नहीं पता चलेंगी, वो तब पता चलेंगी जब आप उसको बैक टेस्ट करोगे, बैक टेस्ट करोगे, आप प्रैक्टिस करोगे, आपका एक्सपीरियंस गेन होगा, then and then only you will understand the proper setup how to use it, ठीक है। और ये था आज का अपना फाइनल पोजीशन। और अगर मैं ये Sensibull में नीचे अपडेट हो जाएगा दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास, इसमें आपको सिर्फ ऑप्शन ट्रेड दिखेंगे जो मैंने दोनों कॉल साइड की ट्रेड बनाए, और ये सिप्ला और <clears throat> इंडसइंड बैंक का ट्रेड आपको नहीं दिखेगा क्योंकि ये उसमें शो नहीं होता है, मैंने आपको उस दिन प्रीवियस वीडियो में दिखाया हुआ था। और ये थ्री थर्टी के बाद अपडेट हो जाएगा। Telegram पे मैंने आपको इंडसइंड बैंक के यहाँ पे दिखाया था, स्ट्रक्चर अच्छा बना था, बुलिश बेरिश मोमेंटम था, लेकिन इंडसइंड बैंक रिवर्सल करिए क्योंकि बैंक निफ्टी पूरा रिवर्सल कर चुका है, तो आपको इंडेक्स को भी देखना होता है। अगर मैंने यहाँ पे चार्ट शेयर किया है, इट डजेंट मीन कि आप यहाँ पे सीधे कूद जाओ, आपको अपना पूरा उसको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, आप अगर उन पर काम कर रहे हो, उनको ऑब्जर्व कर रहे हो, अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर रहे हो, तो आपको पूरा मार्केट स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा, तभी आप उसमें अपना ट्रेड बनाना है तो बना पाओगे, नहीं बनाना है तो मीन्स आपके ऑब्जर्वेशन पर डिपेंड करता है, ठीक है। और वहीं मैंने आपको यहाँ पे बैंक निफ्टी का अपडेट दिया था कि बैंक निफ्टी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन पे बैठा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे एक 47,700 का ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, वहीं निफ्टी भी ट्रैप कर चुका था। और उसके बाद आप देख सकते हो एक अच्छा खासा मूव, और अभी तो और भी अच्छा स्पाइक अभी बैंक निफ्टी अपना दे चुका है। तो Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पर जो अपना फ्री Telegram चैनल है, मैं यहाँ पर मोस्टली एक या दो चार्ट शेयर करता हूँ दिन के, जो कि आपने देखा होगा उनके अंदर किस तरीके का मोमेंटम आता है अगर वो चार्ट में अच्छा खासा वॉल्यूम और पुल बैक हमको मिलता है तो, ठीक है। तो ये थे आज के ट्रेड और ये थी आज की final position. So I hope आपको आज की वीडियो से काफ़ी कुछ समझ में आएगा, मेरा बिग बार सेटअप समझ में आएगा, किस तरीके से यहाँ पे अपने को ऑब्जर्व करना है, किस तरीके से अपने को ट्रेंड फाइंड आउट करना है, कितना स्टॉप लॉस रहता है, किस तरीके से अपने को टारगेट मिल रहे हैं। ये अपना लाइव मार्केट था, लाइव चार्ट था, वहाँ पे मैंने आपको चीज़ें दिखाई हैं। तो जो लोग भी बिग बार सेटअप पर काम कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं या मेरी स्टोरीज़ वगैरह देखते हैं, तो उनको काफ़ी हेल्प मिल सकता है, ठीक है। बाकी आपको सीखना है और स्टॉक्स में काम करना सीखना है। स्लो एंड स्टडी में स्टॉक्स के अंदर अपनी क्वांटिटीज़ को बढ़ा रहा हूँ और ऑप्शंस के अंदर क्वांटिटी थोड़ा डाउन कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग को <clears throat> एक मिसकंसेप्शन हुआ पड़ा है कि जो होगा ऑप्शन से ही होगा। ऑप्शंस ट्रेडिंग कर करके भाई एक दो दिन मज़ा आएगा, लेकिन जाता भी वैसे ही आपने देखा होगा चार चार पाँच पाँच लाख के लॉस भी हो जाते हैं, दो दो तीन तीन लाख पाँच लाख बंद है, लेकिन लॉस भी उतने ही बड़े होते हैं। तो कुल मिला के ऑप्शन ट्रेडिंग में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, काफ़ी ज़्यादा आपको फोकस रखना पड़ता है, क्योंकि आप भले ही आपका एक रुपया लग रहा हो चाहे एक करोड़ लग रहा हो, जब पैसा मार्केट में लगता है तो आपका फोकस कहीं ना कहीं वहीं शिफ्ट हो जाता है, आप दूसरे काम नहीं कर पाते हो, ठीक है। और एज ए कंटेंट क्रिएटर अपने पास कई सारी चीज़ें होती हैं जिसको अपने को मैनेज करना होता है। तो स्लो एंड स्टडी में थोड़ा सा पीसफुल साइड में जाऊँगा, जहाँ पर मेरे को स्टॉक्स में अपनी क्वांटिटीज़ बढ़ानी है, जहाँ पर मैं आपको स्टॉक्स को slow and steady quantity increase कर करके अभी मैं दस हज़ार का स्टॉप लॉस प्लान कर रहा हूँ, धीरे धीरे मैं बीस हज़ार के स्टॉप लॉस पे जाऊँगा, तीस हज़ार के स्टॉप लॉस पर जाऊँगा, चालीस हज़ार के स्टॉप लॉस पे जाऊँगा, फिर पचास हज़ार के स्टॉप लॉस पे जाऊँगा। फिर आप देखोगे कि हाँ स्टॉक्स के अंदर कितना अच्छा पैसा बनता है। Sensibull पर उसका वेरीफाइड अपडेट नहीं मिल पाएगा तो मैं उसका मंथली ऑन आफ्टर थर्टी डेज पूरा स्टॉक्स के अंदर मैंने इक्विटी क्या काम किया है आ, वो ज़ीरोधा से मैं उसको शेयर कर दूंगा, जहाँ पर आप मेरे डेली के स्टॉक्स के लाइव ट्रेड्स देख पाओगे, ठीक है। सो आई होप आपको आज की वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, मेरा सेटअप थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा। आपको भी बार सेटअप पर काम करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, सीखिए, बैक टेस्ट कीजिए, फिर जाके अगर आपको सही लगता है तब आपका उसको मार्केट में अप्लाई कर सकते हैं, नहीं समझ में आता है तो ज़बरदस्ती नहीं है, बट सीखना जरूर है, ठीक है। तो मिलता हूँ आपको एक और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।